नमस्कार, capital tv देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं, अरविंद केजरीवाल ने एक बार फिर से Supreme Court का रुख किया है। दिल्ली शराब घोटाले में जमानत को लेकर CBI के केस में अरविंद केजरीवाल ने इस बार Supreme Court का रुख किया है। दरअसल कुछ दिन पहले ही हाईकोर्ट से अरविंद केजरीवाल को बड़ा झटका लगा था। CBI केस में अरविंद केजरीवाल की जमानत याचिका को हाईकोर्ट ने खारिज कर दिया था। उसके बाद अब अरविंद केजरीवाल Supreme Court पहुंचे हैं, याचिका दाखिल की है और जल्द से जल्द सुनवाई की मांग की है। सीजेआई ने भी अरविंद केजरीवाल को भरोसा दिया है कि इस पूरे मामले में जल्द से जल्द सुनवाई होगी। तो क्या अरविंद केजरीवाल को Supreme Court से राहत मिलेगी, ये बड़ा सवाल है। और इससे जुड़ी तमाम बड़ी अपडेट के साथ मेरे साथ न्यूज रूम से जुड़े हुए हैं capital tv के editor in chief doctor Manish Kumar. क्या लगता है, ED के मामले में तो Supreme Court ने जमानत दे दी थी, CBI के मामले में मिलेगी?
देखिए, तमाम दलील जो उनके प्ली में दिया गया है उस पर मैं आऊंगा, लेकिन आज केजरीवाल का एक और केस Supreme Court के अंदर था। मामला ध्रुव राठी का। ध्रुव राठी के फर्जी वीडियो, क्योंकि वो अफवाह गैंग का एक सरदार है, फर्जी वीडियोस बनाता है, झूठी बातें फैलाता है, तो अरविंद केजरीवाल ने उसके वीडियो को बाकायदा रिट्वीट कर दिया था और उस चक्कर में एक क्रिमिनल डिफेमेशन केस जो है इनके खिलाफ चल रहा था। अब देखिए, ये क्रांतिकारी है, खुद को बताता क्या है ये लोग कि भगत सिंह के हम चेले हैं, और चुपके से पैर पकड़ के नाक रगड़ के माफी मांगने में ये बहादुर लोग हैं। केजरीवाल ने आज तक जिन जिन लोगों के ऊपर आरोप लगाए, चाहे वो स्वर्गीय जेटली जी हो, चाहे वो कपिल सिब्बल हो, चाहे वो गडकरी हो, बहुत लंबी लिस्ट है, सबसे जाके माफी मांगा। आज फिर वही काम किया। उस मसले के ऊपर आज सुनवाई होनी थी, कोर्ट ने कहा पांच सप्ताह के बाद फिर से आना। और ये क्यों कहा गया Supreme Court में? क्योंकि अरविंद केजरीवाल के वकील मनु सिंघवी साहब ने कह दिया कि there are lot of things that are going on outside the court, हम सेटलमेंट करने को तैयार हैं, हमारा सेटलमेंट का बात चल रहा है। तो जो वकील जो दूसरे साइड का था उन्होंने कहा कि my Lord, ये आदमी माफी मांगने को तैयार हो गया है, ये रिटर्न अपोलॉजी करने को तैयार है, ये माफी मांग लेगा तो मामला खत्म कर देंगे। अब इस चीज को समझिए कि माफी वीर है ये, माफी वीर अरविंद केजरीवाल। तो आज कोर्ट में बकायदा इस मामले को लेकर के काफी बवाल चला था कि ये ध्रुव राठी को ये लोग गॉड मानते हैं, ये केजरीवाल का पहले वो पेड ट्रोल हुआ करता था। तो खैर, ये कहानी तो उधर गई। दूसरी कहानी जो मेन कहानी है, जिस चक्कर में वो जेल के अंदर है, उसमें हुआ ये कि उन्होंने कहा कि my Lord, जल्दी सुनवाई कीजिए। हालांकि मुझे पता नहीं, हर जगह अखबारों में मैं देख रहा हूं कि भाई वो कह रहे हैं कि चीफ जस्टिस ने कहा कि भरोसा दिया कि जल्द सुनवाई होगी, ऐसा कुछ नहीं कहा। चीफ जस्टिस ने कहा कि भाई ठीक है, अगर आपको जल्दी करवाना है, गो थ्रू प्रॉपर चैनल, आप मेल कीजिए, आप मेल कीजिए रजिस्ट्रार को कि भाई आप, आपने तो प्ली डाल दी, अब उसके अलावा अगर आपको बहुत ही जल्दी सुनवाई करनी है तो उसका प्रावधान है। तो चीफ जस्टिस ने सिर्फ इतना ही कहा कि ईमेल करो आप, और यहाँ पे प्रोपेगेंडा गैंग जो है वो घुमा रहा है कि भाई उनको राहत देने के, अब भाई मिल जाएगी, वो इसलिए भी मिल जाएगी, चीफ जस्टिस साहब और सिंघवी साहब दोनों दोस्त हैं, क्लासमेट्स रहे हैं, तो खैर पर्सनल चीजें तो अलग होती है, लेकिन ये होता है, लेकिन एक तो सहानुभूति तो हो ही जाती है। अब प्ली में क्या है? प्ली में कहा गया कि Kejriwal has said the High Court abdicated its function by relegating the matter to the trial through though it has concurrent jurisdiction to decide the bail plea. एक जो दलील दी जा रही है, बात समझ लीजिए, मैं बार-बार कह रहा हूं, मनु सिंघवी साहब बहुत कमाल के वकील हैं, वो कभी केस के मेरिट के ऊपर बात ही नहीं करते। ये काम बाहर में पत्रकार लोग करते हैं। पत्रकार लोग कहेंगे कि भाई कोई सबूत नहीं है, कोई कुछ नहीं है, और वहां क्या उन्होंने उठाया मामला कि हाईकोर्ट के पास ये अधिकार है कि वो बेल दे सकते थे, लेकिन उन्होंने अपनी जिम्मेदारी का पालन नहीं किया और वो उन्होंने हमें भेज दिया कि भाई राउज एवेन्यू कोर्ट चले जाओ, जबकि वो दे सकते थे। तो इस कारण जो है हमें न्याय नहीं मिला। दूसरा कारण उन्होंने बताया कि despite this settled legal opinion the honourable high court abdicated its jurisdiction, resulting a grave miscarriage of justice by denying the petitioner the relief of regular bail. कई सारी बातें कही गई, उसमें यह भी कहा गया कि जो हाईकोर्ट का जो फैसला आया बड़े ही अनमने तरीके से और बहुत ही मैकेनिकल तरीके से न्याय दे दिया गया, मतलब पूरी बात सुनी नहीं गई। अभी पूरी बात सुनी जाएगी। आगे कहा गया the plea also point out that there is no chance of the trial concluding in the near future and most of the co-accused have been granted bail. अब ये एक पॉइंट है, और ये एक पॉइंट ऐसा है कि जिसके ऊपर मामला फंस सकता है।
इन्होंने कहा कि देखिए ये केस जिस तरीके से चल रहा है वो अभी हाल फिलहाल में तो खत्म होगा नहीं, लंबा चलेगा और कई सारे इसमें जो को अक्यूज्ड है उनको ऑलरेडी बेल मिला हुआ है। अब ये समझ में नहीं आ रहा है भाई, बहुत बड़े बड़े लोग जो मेन मास्टरमाइंड्स हैं उसमें तो सिर्फ मनीष सिसोदिया को बेल मिला है, विजय नायर को तो बेल मिला नहीं, के कविता को तो बेल मिला नहीं, हालांकि के कविता भी पहुंच गई है सुप्रीम कोर्ट,
जी, उस पर ED और CBI को नोटिस भेजा गया।
तो अब, अब उसका वो चलेगा, तो कहाँ सबको भेज दिया गया? तो ये बात कही गई है। अब तो जब बहस होगी तो मामला चलेगा। The plea also highlighted the fact that the Supreme Court had granted him interim bail in the money laundering case where the conditions for grant of bail are more stringent. बोला कि my Lord आपने तो दिया था हमें, वो तो CBI वाले हमें पकड़ लिए। ED के केस में जब आपने हमें दे दिया तो CBI का केस तो बड़ा कमजोर होता है। ED के जो कानून है वो मनी लॉन्ड्रिंग के वो बड़े कड़े हैं, उसमें जब हम आपने हमें राहत दे दिया तो अब CBI केस में भी राहत दे दी। ये भी कहा कि my Lord अभी आपने हाल में ही मनीष सिसोदिया को दिया इसी आधार पे कि बड़ा लंबा चल रहा है, सब कुछ हो रहा है, तो अब हमारे केजरीवाल का भी नंबर आ गया है। लेकिन अब इसमें दो तीन चीजें हैं जिसको समझना है। पहली चीज, मनीष सिसोदिया सत्रह महीने तक जेल के अंदर थे। दूसरी चीज, मनीष सिसोदिया को आर्टिकल इक्कीस के तहत राइट टू स्पीडी ट्रायल, उसके तहत उनको बेल दिया गया। ये दो बातें हो गई। तो अब सवाल ये होता है कि जब ये ED वाले जब अपोज करेंगे, वो तो बोलेंगे कि अभी सत्रह महीने तो अभी उसका हुआ नहीं है, सत्रह महीने तो अभी हुआ नहीं है इसको। तो ये जो आर्गुमेंट दिया जा रहा है वो थोड़ा छिछला है। लेकिन दिक्कत क्या है कि कोर्ट के अंदर बहुत सारी चीजें ऐसे हो रही है कि जिससे लोगों को ये लगता है कि भाई कोर्ट जो है वो नियम कानून और बाकी सारी चीजें तो अपनी जगह पे हैं, लेकिन एक प्रकार से हिंदुस्तान का जुडिशरी जो है वो भ्रष्टाचारियों के साथ खड़ा नजर आ रहा है। भाई घोटाला हुआ है ये आप भी मान रहे हो, घोटाले के दौरान और जांच के दौरान इन लोगों ने एविडेंस को डिस्ट्रॉय किया, ये आप भी कह रहे हो। भाई कोर्ट कह रहा है, ये, ये नहीं कि सिर्फ आरोप है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि तीन सौ अड़तीस करोड़ रुपए का जो है मनी ट्रेल साफ साफ नजर आ रहा है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई इस घोटाले में Aam Aadmi Party के गोवा के अंदर जो है वो खर्च किया गया है, आपने क्यों नहीं पार्टी को भी आरोपी बनाया। ये सारी बातें कोर्ट के अंदर ही हो रही है और हाईकोर्ट तक ये मा-, मामला जाता है। हाईकोर्ट कहता है कि भाई ये चीफ आर्किटेक्ट है, चीफ कॉन्स्पिरेटर है, इसी की वजह से ये घोटाला हुआ है।
और अचानक से सुप्रीम कोर्ट में आते ही ऐसा लगता है कि भाई ये बिल्कुल राब साहब है, इनको कुछ हुआ ही नहीं, आप उसको बेल दे दे रहे हो। तो फिर जस्टिस जो है वो न्याय जो है वो कानूनी दांव पेच का खेल नहीं है। डेमोक्रेसी में अगर न्याय कुछ होता है तो जनता को भी ये लगना चाहिए कि न्याय हो रहा है। लेकिन जनता को यही लगेगा जब लालू यादव को वो देखते हैं टीवी पे, वो बोलते हैं कि भाई क्या है जुडिशरी, कहाँ है चीफ जस्टिस, कहाँ है ये सब लोग, ये पूरे पब्लिक को जो है पागल बना रहा है। और जुडिशरी में पता नहीं कैसे कैसे लोग बैठे हुए हैं जो अंधे हो गए हैं, जिनको दिखाई नहीं दे रहा कि एक ऑलरेडी कन्विक्टेड व्यक्ति जो जिसे आपने स्वास्थ्य लाभ लेने के लिए बाहर छोड़ दिया और वो राजनीति कर रहा है, वो रैली कर रहा है, वो अपना बेटवा को जो है मुख्यमंत्री और खुद को देश में कौन प्रधानमंत्री बनेगा वो डिसाइड कर रहा है। तो this is a very sorry state of affairs. तो आप देखिए चीफ जस्टिस साहब ज्ञानी व्यक्ति हैं, वो जो कुछ करेंगे वो सही करेंगे, लेकिन अगर इस तरह से अपराधियों को, इस तरह से भ्रष्टाचारियों को और खास करके पॉलिटिकल क्लास को जो मनु सिंघवी जैसे वकीलों को हायर कर सकते हैं जनता के पैसे से, आप ये समझिए, चीफ जस्टिस को तो ये पूछना चाहिए कि भाई तुम इतना रोज रोज प्ली लेकर के आ जाते हो, ये खर्च कौन कर रहा है? There has to be somebody asking this question कि भाई ये इतना सब कुछ हो रहा है, खर्च कहां से हो रहा है? केजरीवाल अपने पॉकेट से कर रहा है कि दिल्ली की जनता के पैसे से कर रहा है? लेकिन अंधेर नगरी चौपट राजा, यही खेल चल रहा है। तो पब्लिक जो है वो उदास होती है जब कोई भ्रष्टाचारी बाहर निकलता है।
धन्यवाद सर अपडेट के लिए। तो कह सकते हैं कि जब से मनीष सिसोदिया को सुप्रीम कोर्ट से ED और CBI दोनों ही केस में जमानत मिली है, तब से चाहे वो के कविता हो या अरविंद केजरीवाल, दोनों की ही हिम्मत बढ़ी है। के कविता के मामले में भी आज सुनवाई हुई जमानत को लेकर, जहां कोर्ट ने CBI और ED दोनों को ही नोटिस जारी किया है। तो वहीं दूसरी तरफ हाईकोर्ट से मिले झटके के बाद अरविंद केजरीवाल सुप्रीम कोर्ट पहुंचे हैं, जमानत की गुहार लगाई है। अब देखना होगा इस पूरे मामले में सुप्रीम कोर्ट कौन सी तारीख सुनवाई के लिए तय करता है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital tv.